Hello everyone, I welcome you all to our channel. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फी रिफंड को लेकर के कि फी रिफंड की क्या पॉलिसी है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में क्या है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में क्या है, जामिया मिलिया इस्लामिया में क्या फी रिफंड की पॉलिसी है और जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है उन सभी की फी रिफंड पॉलिसी क्या है। तो फी रिफंड पॉलिसी को हम लोग को पूरा समझने के लिए हमें पूरे फी रिफंड पॉलिसी को समझना होगा कि जो अभी यूजीसी के द्वारा रिलीज किया गया है। तो ये सभी जगह एप्लीकेबल, जितनी भी हाई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उन सभी जगह एप्लीकेबल है। ये किस किसके द्वारा रिलीज किया गया है? तो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा इसको रिलीज किया गया है। अब हम बात करते हैं आखिर ये क्या है। तो द यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसको समझने के लिए देखिए एक चीज ध्यान रखिएगा, बहुत ही माइंड को आप शांत करके रखिएगा। ऐसा नहीं कि हाँ किसी पार्टिकुलर डेट पे ही आपकी हंड्रेड परसेंट फी रिफंड हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें बहुत अच्छे तरीके से बहुत डिटेल में बताया गया है, तो समझने की कोशिश करेंगे सभी लोग। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले ताकि आपको जरूरी अपडेट्स मिलती रहे। अब हम बात करते हैं कि ये higher educational institute, higher educational institute को लेकर के क्या कहा गया है कि अगर आप जामिया में, अलीगढ़ में, जेएनयू में, किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में ऑल ओवर द इंडिया अगर आप एडमिशन लेते हो, ठीक है, तो आपका जो फी रिफंड होगा वो कितना होगा, इसके बारे में भी बात की गई है। और इन what case आपको एक भी पैसे रिफंड नहीं होंगे, तो वो कौन सा केस है, ठीक है। तो बहुत सारे कंप्लेन वगैरह स्टूडेंट्स की तरफ से मिल रहे थे, पेरेंट्स की तरफ से मिल रहे थे। तो university grant commission receives representative complaint from the students and parents on the non refund of fees, क्योंकि फीस रिफंड नहीं कर रहे थे। बहुत सारे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन कह रहे थे कि मैं पैसा क्यों तुम्हें वापस करूंगा। तो इस चीज को लेकर यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने फाइनली इसके ऊपर निकाला है कि आखिर क्या आखिर है ये सारी चीजें। तो इस चीज को लेकर एक मीटिंग रखी गई 27 जून को, और इस चीज में को डिस्कस किया गया। 570 मीटिंग हेल्ड हुई थी जो कि 27 जून 2023 को हेल्ड हुई थी। इसमें क्या क्या डिसाइड किया गया फी रिफंड को लेकर के, चलिए वो समझते हैं। तो एक चीज ये डिसाइड की गई है कि अगर समझिए, अगर आप 30 सितंबर 2023 से पहले कोई भी एडमिशन को कैंसिल कराते हो, समझिएगा, तो आपका एक भी पैसा नहीं कटेगा। मतलब क्या होगा कि there shall be full refund, कि वहां पे आपकी फुल रिफंड होगी फीस की, आपका एक भी पैसा नहीं कटेगा, फर्स्ट थिंग। दूसरी चीज, अगर यही डेट आपका 31 अक्टूबर 2023 अगर होता है तो आपकी जो फीस है वो आपकी थाउजेंड रुपीज कटेगी, हाईएस्ट टू हाईएस्ट, मतलब थाउजेंड रुपीज हाईएस्ट रखा गया, मतलब जो भी फीस होगी वो थाउजेंड से कम होगी, उससे ज्यादा नहीं होगा किसी भी यूनिवर्सिटीज में। ये तो ये चीज है, बट ये सिर्फ इतना नहीं है, इसमें कुछ चीजें और भी हिडन है। वो ये है कि इसमें बताया गया है कि अगर मान लेते हैं जैसे कि अभी सीयूईटी का रिजल्ट नहीं आया, सीयूईटी का रिजल्ट नहीं आया तो क्या हो रहा है, डेट एक्सटेंड हो रहे हैं लगातार। अब एक्सटेंड हो रहे हैं, अब कोई यूनिवर्सिटी कोई कॉलेजेस आपका एडमिशन लेता है इकतीस अक्टूबर के बाद, और ये सिर्फ इतना तक ही नहीं है जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक, इसके अलावा भी कुछ चीजें हैं। मान लेते हैं आपका एडमिशन इसके बाद हो, मतलब हो सकता है आपकी जो एडमिशन की डेट है वो इसके बाद हो। सपोज किया जाए आपके एडमिशन की डेट जो है वो इकतीस अक्टूबर के बाद है, इन that case क्या आखिर आपके ऊपर अप्लाई होगा, क्या रिफंड पॉलिसी सेम ही होगी या डिफरेंट होगी? तो इसको लेकर के यूजीसी गाइडलाइंस ये कहती है, यूजीसी की नोटिफिकेशन जो कि अक्टूबर 2018 में इशू किया गया था रिफंड ऑफ द पॉलिसीज को लेकर, फीस रिफंड को लेकर के, वो ये कहता है कि आपका 100% फी रिफंड होगा। कब रिफंड होगा? अगर मान लेते हैं लास्ट डेट ऑफ एडमिशन जो है वो मान लिया जाए कि उसमें 15 या 15 दिन से ज्यादा का वक्त है before the formal notified date of last date of admission, मतलब last date of admission suppose कर लेते हैं, अ, 20 नवंबर है, तो 20 नवंबर है तो 15 या 15 दिन से ज्यादा का वक्त है, तो इन that case अगर आप वहां से एडमिशन कैंसिल करा लेते हो तो आपको 100% फी रिफंड किया जाएगा। इसी तरीके से दूसरी चीज, दूसरा लाइन क्या कहता है, 90% फी रिफंड कब होगा? जब 15 दिन से कम का वक्त होगा। मान लेते हैं कि 20 तारीख को था, 5 तारीख गुजर गया है, मतलब पांच अक्टूबर, अ, 5 नवंबर गुजर चुका है, तो आपके पास 15 दिन का ही वक्त, 15 दिन से कम वक्त बच रहा है। इन that case आपके पास 90% फी रिफंड होगा, ठीक है। 15 या उससे कम दिन, 15 या 15 से ज्यादा after the formal notified last date of admission. मान लेते हैं कि आपका लास्ट डेट ऑफ एडमिशन की जो 20 तारीख थी वही लास्ट डेट ऑफ एडमिशन 20 तारीख है और 15 या 15 से ज्यादा दिन हो चुका है आफ्टर, ठीक है, मतलब कि आपने 20 तारीख था, 20 तारीख के 15 दिन बाद आपकी चीजें हो चुकी है, इन that case आपको 80% रिफंड होगा। एंड 30 दिन से ज्यादा हो चुका है, 30 दिन या उससे 30 दिन या 30 दिन से कम है लेकिन 15 दिन से ज्यादा है, ठीक है, लास्ट डेट ऑफ एडमिशन से, मतलब 20 तारीख आपकी लास्ट डेट, जैसा मैंने आपको एक, एक एग्जांपल लिया था, 20 तारीख लास्ट डेट है, 20 तारीख से आप मान लीजिए कि 15 या एक महीना गुजर गया, मतलब 20 दिसंबर हो गया, ठीक है, मतलब 20 दिसंबर से कुछ कम वक्त है, तब इन that case आपके पास क्या होगा, 50% रिफंड होगा। और अगर 20 दिसंबर से ज्यादा हो गया, जैसे मैंने 20 नवंबर एक एग्जाम्पल लिया था, तो इन that case आपके पास जीरो रिफंड होंगे। तो ओवरऑल रिफंड पॉलिसी जो हर यूनिवर्सिटी, जितने भी यूनिवर्सिटीज है उन सभी जगह ये अप्लाई होती है, वो यही है। तो ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इस वीडियो को जरूर से सभी दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस बारे में अपडेट्स मिल सके। इसके अलावा कुछ और चीजें भी इसमें मेंशन की गई है नीचे में, इसमें कुछ खास उतना ज्यादा नहीं है, बट हाँ अगर आप इसको रीड आउट करना चाहते हैं तो मैं आपके लिए इसको थोड़ा सा मैं आपको इस पार्ट को ओपन कर देता हूँ आप लोगों के लिए। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि UGC has notified the redressal of the grievance of the student, delay in denial of the refund of the fees due to student withdrawal admission. देखो एक चीज और इसमें ध्यान रखने की वाली बात है, वो ये है कि, कि यूनिवर्सिटी को एक जगह पे उन सारी चीज की डिटेल भी बनानी होगी, कितने लोगों ने एडमिशन कैंसिल किया है, क्या किया है, नहीं किया है, इन सारी चीजों का, और उनको पर्टिकुलरली मेंशन करना पड़ेगा। अगर मान लेते हैं डिले होता है, डिनायल होता है रिफंड ऑफ द फी में, क्योंकि due to student which withdraw admission within the time mention, अगर वो अपने टाइम मेंशन में एडमिशन में कैंसिल कराता है तो उनके ऊपर If any issued by the commission from time to time has been defined as one of the grievance. अगर ऐसा कुछ भी अगर होगा तो वहां पे ये सारी चीजें आपको मेंशन रहेगी, आपका रिफंड आपका फी यूनिवर्सिटी करेगा, किसी हाल में भी करेगा, कहीं भी आप एडमिशन ले रहे हो, क्योंकि ये सभी जगह एप्लीकेबल होगी, ठीक है। तो ओवरऑल थिंग्स ये है कि क्या रिफंड आपका होगा, कितना पैसा होगा, क्या नहीं होगा, ईच एंड एवरीथिंग। और अगर कोई भी इंस्टीट्यूशन अगर इस तरह की चीज को वायलेट करता है, any higher education institution violating the provision of UGC refund policy shall be liable, liable to punitive action as notified in the clause 5 of the UGC notification on the refund of fee, कि उन्हें किस तरह से इसके ऊपर जवाब देना पड़ेगा, उनके ऊपर क्या कार्रवाई की जा सकती है, ये सारी चीजें यहाँ पे मेंशन की गई है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।